उत्तर प्रदेश की इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहाँ खबर है रामपुर से अब्दुल्ला आज़म, जो कि समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता व सांसद मोहम्मद azam khan के बेटे हैं, उनके नामांकन को लेकर खबर आ रही है कि उनका नामांकन स्वीकार कर लिया गया है। बीते दिनों कई दिनों से चर्चा थी कि उनका नामांकन रद्द हो सकता है, जिसको लेकर उनके नामांकन को रद्द कराने की कोशिश में लगातार कांग्रेस व भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों ने चुनाव आयोग से शिकायत की थी कि इनके विरुद्ध अभियोग पंजीकृत हैं, ऐसी स्थिति में इनका चुनाव नामांकन रद्द किया जाए, लेकिन चुनाव आयोग ने उनका नामांकन स्वीकार कर लिया है। आपको बता दें कि बीते दिनों जेल से छूट कर आए हैं अब्दुल्ला आज़म। अब्दुल्ला आज़म अपने पिता के साथ तेईस महीने तक जेल में बंद रहे। सीतापुर में जेल में बंद थे अब्दुल्ला आज़म। उनके पिता मोहम्मद azam khan अभी भी जेल में हैं बंद। समाजवादी पार्टी ने दूसरी बार अब्दुल्ला आज़म को रामपुर की स्वार सीट से बनाया है उम्मीदवार। 2017 में पहली बार टिकट दिया था और विधायक चुनकर आए थे अब्दुल्ला आज़म। बाद में इनकी जन्म प्रमाण पत्र को लेकर विवाद खड़ा हुआ, जो कि मामला अभी भी कोर्ट में विचाराधीन है और इनकी विधायकी पर भी सदस्यता खत्म कर दी गई थी, जो कि मामला अभी स्टे है। और इसी को मुद्दा बनाते हुए कांग्रेस व भाजपा के उम्मीदवार ने चुनाव आयोग से शिकायत की थी। इनके विरुद्ध लगभग छियालीस से अधिक मामले दर्ज हैं। अब्दुल्ला आज़म के पर्चे को खारिज होने का डर समाजवादी पार्टी को भी था। ऐसी स्थिति में समाजवादी पार्टी ने इनकी माता तंजीम फातिमा, जो कि रामपुर शहर सीट से वर्तमान विधायक हैं, उन्हें स्वार सीट से नामांकन करवाया था। मोहम्मद azam khan अपनी परंपरागत सीट रामपुर शहर से फिर लड़ रहे हैं विधायकी का चुनाव, जबकि इसी सीट से नौ बार विधायक रह चुके हैं मोहम्मद azam khan। वर्तमान समय में मोहम्मद azam khan रामपुर लोकसभा के सांसद हैं और सीतापुर जेल में बंद हैं। उनके विरुद्ध लगभग सौ से आसपास मुकदमे दर्ज हैं, जिसमें बकरी चोरी, किताब चोरी, भैंस चोरी व अनेक अनेक मामले दर्ज हैं, जो कि कोर्ट में विचाराधीन हैं। अब खबर आ गई है कि उनके बेटे अब्दुल्ला आज़म व उनका नामांकन स्वीकार कर लिया गया है और वो चुनावी प्रक्रिया में हिस्सा लेंगे और चुनाव लड़ेंगे। अब देखना है कि रामपुर की सियासत, स्वार टांडा व रामपुर शहर की सियासत किस करवट बैठती है और रामपुर की जनता किसे अपना रहनुमा बनाती है। उत्तर प्रदेश की इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां खबर है रामपुर से अब्दुल्ला आज़म, जो कि समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता व सांसद मोहम्मद azam khan के बेटे हैं, उनके नामांकन को लेकर खबर आ रही है कि उनका नामांकन स्वीकार कर लिया गया है। बीते दिनों कई दिनों से चर्चा थी कि उनका नामांकन रद्द हो सकता है, जिसको लेकर उनके नामांकन को रद्द कराने की कोशिश में लगातार कांग्रेस व भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों ने चुनाव।